हाई एविवान मैं हुरितो मेर्चल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत आज में आप लोग के साथ बात करने वाली हूँ के मढ़ जो होते हैं मैंने पहले बहुत सारी वीडियो बनाई है इसके मामले में कि औरते खास तर से पीछे इसे करना यानि कि पीछे से इन अनल क बात नहीं कर रही हूँ नॉर्मली फीछे जो पॉजिशन होती है लाइक डॉगी स्टाल जो पॉजिशन होता है उसमें औरते इतना कंफुर्टिबल क्यों नहीं होती क्यों रिजेक्ट करते हैं मैंने खास तर से बहुत सारी वीडियो बना ली है हमारे पास मेल आया उसके वीडियो उसके रिगार्डिंग के मैम मेरे वाइब को पसंद हो ना हो पर हमें क्यों पसंद होता है इतना और बहुत से फीमेल जैसे पसंद नहीं करती बहुत फीमेल पसंद नहीं करती है खासतर से मर्द क्यों पसंद करता है स्पेशली खासतर से इस पॉजिशन को एक और पुजिशन है वो भी मर्दों को बहुत पसंद होता है कि लोटस पुजिशन भी आप उसको कह सकते हो या फिरे नो मर्द जो होता है वो अपने लैप के ऊपर एक औरत को ले लेती है उस पुजिशन में भी मर्द बहुत इंजॉय करता है मैं उन मर्दों की बात नहीं कर रहे ह जो आलसी होते हैं जिसको इन सारी जो से फ़रक नहीं पढ़ता मैं उन मर्दों की बात करें जिसको एक्सपेरिमेंस पसंद होते हैं वो इसको एंजॉयमेंस का खिस्षा समझते हैं और ऐसे मर्द के लिए ऐसे पोजिशन बहुत आइडियल होता है मैं बात कर रहे हूं 90% मर्दों की कि उनको डॉगी स्टाइल क्यों पसंद होता है क्यों वो इस पोजिशन को खास तो से प्रेफर करते हैं तो आएए फटाफर शुरू करते हैं सबसे पहले बात होती है उस केस में कि जो फीम कि पूजिशन में भी क्या होता है कि उनकी अगर बहुत से पीट में चड़बी है या हैवी फीगर है तो उस केस में मर्द अगर इसका हाइट अतना जादा नहीं हुआ या साइस में थोड़ा सा अनको अगर खुदी डिसकमफर्ट फील होता है ना उस केस में कपल को जो है जो लेवल बो चाहते थे वो उनको नहीं में था और खासतोर से इन कपल के लिए डॉगी स्टाइल जो होता है वो आइडियल होता है अच्छा होता है क्योंकि इस केसे पहली बात के फीमेल की जो वेट होती है वो उनको बॉदर नहीं करता वो अच्छी तरीके से पीलो वग पॉजिशन में पहली बात दूसरा वो लोग वो कपल और या वो मर्द इसको ज़्यादा पसंद करता है ना जिसको ठकने की ज़्यादा प्रॉब्लम होती है बहुत सारे मेल पार्टर ने समowते हैं जिसको साइस की प्रॉब्लम नहीं होती या इरिक्षन की प्रॉबलम नही जो क्या है बट कुछ मर्द समझते हैं कि मेनी फीमेल पार्टनर का तो वक्त लगे गा भई तो इस Estáim मुझदा पिछ र्रहना पड़ेगा तो इस केस में मेल पार्टनर जो होते हैं या तो ठेबलन तॉप पोजिशिण को ड़ाई कर दे gases या फिर ड़गी स्टैल से बूं करते हैं तीजा जो कक्ल होता है कि जिनके बच्चे हो चुके हैं बहुत सारे कपड ऐसे होते हैं जिनके बच्चे हो चुके हैं नेले दिए इस केस अगर उसके of a Wal niemand अधर गजो काकफी ऊफी ऐलक अन्दर थूद गण नहीं आती, female partner भी male partner खास तर से, जिनकी उनों गिर्थ उतना जादा नहीं होता, यह साइस की धोरी दिक्कत होती है, उनको अच्छा नहीं लगता missionary में या किसी और position में, तो ऐसे जो couple होते हैं वो खास तर से switch करते हैं doggy style में, क्योंकि doggy style में क्या होता है, कि वो पहली बात त यह से जोगता है, क्योंकि वो अलग है, female partner जब laying down में होती है, लेटी होती है, तो insertion हमेशा ऐसा होता है, तो जब वो उल्टा होती है, तो वो जब ऐसा होता है, male partner तो same ही position में है, जब ऐसा हो रहा है, तो male partner को अलग सा feel होता है, और इस feeling को अचीव करने के लिए, वो हमेश प्रेफर, especially last moment में, वो doggy style को ही करते हैं, बट मैं आपको personally suggest करूँगी, कि अगर अपकी female partner की private part जो है, वो ज़ादा थोरा सा धीलापन आप महसूस करते हो, रॉमल बद भी होई है, या फिर बहुत बड़ ऐसा होता है, जब हम use to हो जाते हैं, regular base पे, तो lubrication ज़ादा होता है या फिर used to होने से stretch जादा होता है, उस case में भी धीलापन महसूस करना आम बात है, इस case में आप VG3 capsule का इस्तमाल कर सकते हो, यह जो VG3 female renewal capsule है यह 100% safe है, आयरवेदिक है, natural ingredients से बनाए गए है, इस box के अंदर आपको ऐसे 6 boxes, चोड़चटे boxes मिलते हैं, यह खास इसलिए होता ह कि यह जब भी आप relation बनाना चाहते हो, फीमेल पार्तनर की खास थर्सिये फाय intricately हुता है, कि आपको महनत नहीं करना है, कुछ खानी नहीं परती, जब भी आप relation बनाने जाओ, या male partner जो होता है, जब भी आप relation मेंना चाहते हों, और फीमेल पार्तनर की प्रविट इंसर्ट कर देना होता है और 10-15 मिनिट के लिए थोड़ा सा चाहे तो वो लेट सकती है नॉमली लेट रहने से ही अच्छा होता है उच्छ तरीके से ऑफजर हो जाता है इसमें खास्तों से ऐसे इंग्रेडियन्स डाले गए हैं जो आपके फीमेल पार्टनर की या आपके करते हो जादा लुप्रिकेशन के वज़े से यूस्टों होने के वज़े से भी हमारी प्रवेट पार्ट जो होती है वो जादा स्ट्रेच हो जाती है आफ्टर लॉंग टाइम तो यह आपको काफी अच्छी तरीके से उस लेवल को डिस्टोर करने मदद करता है जब भी फीर प्रवेट पार्ट को आप हमेशह ताइट फील करना चाहते हो तो इसको हर रोज शुरू में आप कर सकते हो या फिर हर आप रोज इसका इस्तमाल करो कुछ उच्छों महीने तक करो तो आप खुद फील करोगे एक तो रिलिशंशिप बनाने के टाइम पे आपको तो ताइटनेस फील होगी अधरवाइस आप रिलेशनशिप नहीं बनाते हो तब भी आप हर रोज होने से पहले आप इसका इस्तामाल अगर करते हो तो कुछ महीने में टाइटनेस आप वह रिस्टोरिशन आप खुद महसूस करोगे कि आपकी पार धीरे-धीरे टाइट हो र करना तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपकी इसकी लिंक मिल जाएगी और वहां से इसको बाइ कर सकते हो अदरवाइस इसके बहुत सारे वेबसाइट है अमाजान फिलिपकार्ड हर जगाह पर यह आप चेक आउट कर सकते हो इसके इसको एक्सपेरिमेंटल चीजे बहुत पसंद होती है जिसको एक्सपेरिमेंट करना बहुत पसंद होता है जिसको एकनी फीमेल पार्टनर को वैसे देखना पसंद होता है बहुत सारी फीमेल पार्टनर भी ऐसी होती है जो थोड़ी सी बॉड़ी शेमिंग में जाती है तो वो भी डॉगी स्टाइल को पसंद करते ताकि उसकी over body जो है वो अपनी male partner के सामने उनों exposed ना हो पर बहुत सारी female partner इसलिए भी इस position को reject करती क्योंकि उसको body shaming होती है क्योंकि मैं ऐसे तरीके से exposed हो जाऊंगी इसको psychological factors होते हैं जो मर्द और और औरत के लिए अलग अलग तरीके से काम करता है अधर्वाइस कुछ मर्द औरत ऐसे होते हैं जो relationship बनाने के दौरान थोड़ा सा हाथ मारना फैर मारना इसा पसंद करते हैं यानि कि बहुत सारे male partner ऐसे होते हैं जो लगा दिया एक चाटा female partner के bump में तो ऐसे भी बहुत सारे male partner होते हैं जिनका fantasy होता है वो पसंद करते हैं ऐसे नहीं लग गया बिल्कुल हलके तरीके चाटा लगाना या फिर female partner को उस तरीके से उनो फिर इंसेट करने के दौरान या female partner को अलग तरीके से टच करना यह आरी चीजे मेल partner को पसंद होता है और ऐसे position जो होती है उसको काफी मदद करता है विकॉस उसके body की बालन्स होती है वो उसके control में होती है इसलिए वो in and out process के साथ साथ बागी और चीजों में भी involved हो पाती है जो missionary में नहीं होता या फि होता है वो किसी और position में नहीं होता इसलिए खास तोर से जो experimental couples होते है वो switch dog style में करेंगे ही करेंगे आप क्या सोचते हो आपकी क्या राय है मुझे आप मेल करके बता सकते हो वीडियो गर पसनाए तो like जरू करना share जरू करना और मुझे subscribe भी कर सकते हो दोस्तों क्योंकि यह नौन सब्सक्राइबर से आती है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो इससे मुझे कोई पैसे बगारे नहीं मिलते बस एक अच्छा सा मोटीविशन मिल जाता है कि हां सब्सक्राइबर बढ़ रहे है इसका मातला कि वीडियो अच्छी बन रही है ठैर और मुझे अगर आप इ डिस्किप्शन बॉक्स में मिल जाएगी बाबाई